औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मज़मून Islamiyat, Class 8th, टॉपिक अहादीस। मेरा नाम है अनीला फ़ारूकी। आज हम Hadees no. 3 का तर्जमा और तशरीह इस लेक्चर में आप सुनेंगे। Hadees no. 3, Page no. 50 खोल लें अपनी बुक का। खैरुकुम, तुम में से बेहतर, मन जो तअल्लमा सीखे, अल कुरान कुरान, व अल्लमहू और इसे सिखाए। कि तुम में से सबसे बेहतर वो है जिसने कुरान सीखा और दूसरों को सिखाया। तशरीह देखते हैं इस हदीस मुबारक में उस शख्स को सबसे बेहतरीन इंसान करार दिया गया है जो ख़ुद कुरान की तालीम हासिल करे और फिर दूसरों को भी इसकी तालीम दे। इसकी वजह यह है कि कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम और पैगाम है। ये क़यामत तक के लिए तमाम इंसानों और तमाम ज़मानों के लिए हदायत और रहनुमाई का ज़रिया और एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। इंसान की कामयाबी और नजात इसी बात में पोशीदा है कि वह कुरान मजीद की तालीमात हासिल करे, उन्हें समझे और उन पर अमल करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की तिलावत और तालीम को बेहतरीन इबादत करार दिया है और ये अल्लाह ताला के कुर्ब का सबसे बड़ा ज़रिया है। अब हम देखते हैं कि कुरान मजीद की तालीम हासिल करने वाले को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बेहतरीन इंसान क्यों करार दिया है। अब देखिए, सबसे पहले तो लफ्ज़ कुरान को देखते हैं। ये कुरान का लफ्ज़ किरातुन से निकला है, जिसके मानी है पढ़ना। कुरान के लुग़वी मानी है बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है। देखिए, हर किताब का कोई ना कोई टॉपिक होता है और इस किताब का जो मौजू है वो है इंसान।
इस किताब में ये नहीं कि सिर्फ़ नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज या दीन से रिलेटेड सिर्फ जो वो तालीमात बयान की गई हैं, दुनिया का कुछ भी नहीं बताया गया, ऐसा नहीं है। इसमें इबादत का ज़िक्र तो है, लेकिन क्या है कि इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलू, चाहे वो दुनिया से रिलेटेड है, आखिरत से रिलेटेड है, मईशत से रिलेटेड है, मुआशरे से रिलेटेड है, सियासी हैं या साइंसी, कोई भी पहलू ऐसा नहीं है जिसके बारे में मुकम्मल रहनुमाई कुरान में मौजूद ना हो। अब जो साइंस, फॉर एग्ज़ाम्पल हम साइंस की बात को ले लेते हैं कि आज से चौदह सौ साल पहले हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़वाल के औकात में नमाज पढ़ने से, सजदा करने से, नमाज पढ़ने से मना फरमाया। अब देखें, जो बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौदह सौ साल पहले बताई, साइंस आज चौदह सौ साल बाद इतनी तहकीकात करके तो वो रिज़ल्ट निकाल सकी है जो चौदह सौ साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया था। अब साइंस ने कहाँ से सीखा है? कुरान ही से तो सीखा है। साइंस क्या है? कुरान साइंस ही तो है। दुनिया का कोई भी ऐसा, कोई ऐसी, ऐसा पहलू नहीं है कि जिसके बारे में कुरान में मुकम्मल रहनुमाई मौजूद ना हो। कुरान मजीद में <clears throat> मुख्तलिफ़ मकामात पर अल्लाह ताला ने इसकी फ़जीलत को मुख्तलिफ़ अंदाज से बयान फरमाया है। इरशाद बारी ताला है कि ये किताब यानी कुरान ज़िक्रुल आलमीन, तमाम जहानों के लिए नसीहत है। अब देखें कि चौदह सौ साल गुज़र चुके हैं, आज भी हम जब कुरान की तालीमात को पढ़ते हैं तो ऐसे लगता है कि ये कुरान हमारे लिए ही नाजिल हुआ। क़यामत तक आने वाले लोगों को नसीहत हासिल करनी है किससे? इस कुरान से। फिर फरमाया कि जब कुरान पढ़ा जाए कुरान पढ़ा जाए तो उसे गौर से सुनो। कहीं जब तलावत हो रही हो, आप किसी महफिल में बैठे हुए हैं, कुरान मजीद की तलावत हो रही है, घर बैठे हैं, टीवी पर हो रही है, मोबाइल पर आप सुन रहे हैं, आपकी कानों में आवाज़ जा रही है, तो क्या फरमाया? खामोश रहो और उसे गौर से सुनो। जब हम कुरान को खामोशी से, गौर से, अदब से सुनेंगे तो अल्लाह ताला क्या फरमाता है? लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। हमें नहीं भी आता कुरान मजीद का तर्जुमा, फिर भी हम गौर से सुने कि अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, हमें फिर भी समझ नहीं आ रही, तो फिर भी अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, ताकि तुम पर खामोशी से सुनना है, गौर से सुनना है, ताकि अल्लाह ताला तुम पर क्या फरमाए, रहम फरमाए। फिर फरमाया कि हमने कुरान को समझने के लिए आसान किया है। फिर है कोई सोचने समझने वाला? यानी कुरान कोई मुश्किल किताब नहीं है, बहुत आसान समझ में आने वाली किताब है। तो क्या है कि कोई है इसको, इस पर गौर फ़िक्र करने वाला, इसको समझने वाला। बहुत आम सादा अल्फाज में अल्लाह ताला ने इंसानियत को समझाया है, इंसानियत को पैगाम दिया है। अब देखिए, कुरान मजीद हिकमत और दानाई की किताब है। अब सिर्फ इसकी तिलावत करना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि इस पर गौर करना कि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है इसमें, उसको समझने की कोशिश करना और उस पर अमल करना ज़रूरी है। अब कैसे ज़रूरी है? अब देखिए, इसकी मिसाल समझने के कुरान अरबी ज़ुबान में है, तो इसकी एक मिसाल है कि अगर किसी शख्स को किसी दोस्त का, किसी अपने करीबी रिश्तेदार का ख़त मिलता है, तो वो जल्द, वो ये कोशिश करना चाहता है कि वो जल्द अज़ जल्द वो पढ़े कि उसने उस ख़त को में क्या लिखा है, क्या बताया है। तो ये समझ लें कि कुरान का मामला भी इसी तरह है कि यह अल्लाह की तरफ से हमारे पास एक ख़त आया है जो हमारे नाम आया है, तो हमने क्या करना है, हमने इसे पढ़कर मालूम करना है कि अल्लाह ताला हमसे क्या चाहता है, ताकि हम इसके मुताबिक अमल भी कर सकें। कुरान मजीद की फ़ज़ीलत के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस मुबारका मौजूद हैं।
फरमाया कि कुरान का माहिर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान का माहिर उन फरिश्तों के साथ है जो आमाल के एतबार से बुज़ुर्ग और नेकोकार हैं। फिर फरमाया कि जो शख्स कुरान को अटक अटक कर पढ़ता है, उसको पढ़ने में मुश्किल होती है, तो उसको सही नहीं आता, इतना मुश्किल से वो पढ़ता है, तो उस पर भी उसको दुगना सवाब मिलेगा। एक और हदीस भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुरान का एक हर्फ तिलावत करेगा तो उसे दस नेकियों का सवाब मिलेगा। आप देखें कि जब हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं तो हमें एक एक हर्फ को पढ़ने पर दस दस नेकियां मिलती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम पढ़ते हैं अल्हम्दु, तो अल्हम्दु में कितने वर्ड हैं? अलिफ, लाम, हा, मीम, दाल। सिर्फ अल्हम्दु कहने से पचास नेकियां मिलती हैं। ठीक है, तो हर हर नेकी के बदले में कितनी कितनी नेकियां? दस दस। फिर एक हदीस के मुताबिक सूरत यासीन को कुरान मजीद का दिल कहा गया है। जो शख्स इसे पढ़े कि उसे दस कुरान मजीद पढ़ने का सवाब मिलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पढ़ा करो, इसलिए कि कुरान क़यामत के रोज़ सिफारिश करने वाला होगा, अपने पढ़ने वालों की सिफारिश करने वाला होगा। और पढ़ा करो उन दो सूरतों को जो बहुत रोशन और चमकदार हैं। कौन सी सूरतें हैं? सूरह बकरा और सूरह आले इमरान। कि हमें अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाना चाहिए कि डेली कुरान पाक की तलावत करें, सुबह उठ के कर लें, रात को करें, लेकिन क्या है कि अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाएं। और सुबह के वक्त तो कुरान पढ़ने का जो है वो अज बाकायदा जो है वो कुरान हुक्म भी दिया गया है कि कुरान मजीद में ही हुक्म दिया गया है कि सुबह के वक्त जो है वो कुरान पढ़ना, इस हवाले से और सूरह बकरा के हवाले से कि यहाँ पे बताया गया ना कि दो सूरतें पढ़ा करो जो बहुत रोशन और चमकदार हैं। सूरह बकरा अगर आप पूरी नहीं पढ़ सकते तो एटलीस्ट जो सूरह बकरा का आखिरी रुकू है, आमन रसूलु से लेकर लास्ट तक, ये ज़रूर पढ़ लिया करें। इसकी क्या फजीलत है कि जिस घर में भी सूरह बकरा की आयात तलावत की जाए, शैतान उस घर में दाखिल नहीं हो सकता।
फिर एक और हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला इस किताब के ज़रिए एक कौम को बुलंद करता है तो दूसरी कौम को पस्त करता है। अब अल्लाह ताला किस कौम को बुलंदी उरूज अता करता है कि जो कुरान पढ़ती है और इस कुरान पर अमल करती है। अल्लाह ताला उसे दुनिया में भी कामयाबी और कामरानी अता फरमाता है और आखिरत में भी कामयाबी और कामरानी अता फरमाएगा। और देखें, एक इसमें एक मुस्लिम और गैर मुस्लिम की मिसाल आपके सामने है कि क्या है कि एक मुसलमान जब इस कुरान पे अमल करेगा, इस कुरान को पढ़ेगा, समझेगा, सीखेगा, दूसरों को सिखाएगा, तो उसकी ज़िंदगी में अमन सुकून होगा, उसके नामा अमाल में नेकियों का इजाफ़ा होता जाएगा। क़यामत के दिन वो अपने रब के सामने सुरखरू खड़ा होगा। अब इसके बरक्स गैर मुस्लिम की मिसाल ले लें, उनके पास दुनिया की हर नेमत है लेकिन उनकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि वो कुरान से दूर हैं, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात जो बताए गए हैं उनसे दूर हैं। तो क्या है कि जो कौम इस कुरान पर अमल करती है, अल्लाह ताला उस कुरान को दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी अता फरमाता है। जो कौम इस पर अमल नहीं करती तो अल्लाह ताला उसको पस्त कर देता है। फिर एक और हदीस भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुरान को पढ़े और जो कुछ इस कुरान में बताया गया है, हाफ़िज़ कुरान के लिए ये भी है कि जो शख्स हाफ़िज़ कुरान होगा, ठीक है, फिर वो ऐसा हाफ़िज़ कुरान कि जिसने कुरान हिफ्ज़ ही नहीं किया हुआ बल्कि वो उसके अहकामात पर अमल भी करता है, अपनी ज़िंदगी सही मानों में उन्हीं अहकामात के मुताबिक गुजारता है जो इस किताब में बताए गए हैं, तो अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे शख्स के माँ बाप को क़यामत के रोज़ ताज पहनाया जाएगा। तो यहाँ से भी हमें फ़ज़ीलत कुरान का अंदाज़ा होता है। अब देखिए, कुरान मजीद एक ऐसी किताब है, ये हमारे पास एक जीता जागता मोजिज़ा है कि दुनिया में बेशुमार किताबें हैं जिनके राइटर हैं, जिन्होंने ख़ुद भी लिखी हैं, लेकिन उनको वो ज़ुबानी आती नहीं होंगी, लिख तो ली हैं उन्होंने। इसी तरह जो इल्हामी आसमानी किताबें हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील, अगरचे ये अब अपनी असली हालत में महफूज भी नहीं है।
इन किताबों में रद्दबदल कर दिया गया है, लेकिन कुरान मजीद का ये मुआजिज़ा है कि ये आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है। इसलिए भी मौजूद है क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ही फरमा दिया कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बेशक ये ज़िक्र हमने ही नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो कुरान मजीद तक कोई भी इसमें, इस किताब में तब्दीली नहीं कर सकेगा। जो तौरेत, ज़बूर और इंजील हैं, इनके, इनमें तब्दीली रोनमा हो चुकी है। क्यों? कि इनके जो, जिन लोगों पे ना, जिन उम्मतों पे नाजिल हुई, अम्बिया के बाद ये हुआ कि उनको जो चीज़ें, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस पसंद नहीं होते थे, उनको लगता था कि मुश्किल है इन पे अमल करना, तो वो उस किताब से हटा कर तो जो पसंद होते थे वो उसमें लिख देते थे और लोगों को बता देते थे कि अब इसमें अल्लाह ताला ने ये फरमाया है। और एक आम इंसान को क्या पता चलता था कि वाकई ये अल्लाह ने इसमें ये फरमाया है या नहीं फरमाया, तो वो उस पर अमल करना शुरू कर, यानी उनके जो उलमा थे उन्होंने ये काम किया था। तो कुरान मजीद का एक मुआजिज़ा ये भी है कि कुरान मजीद दुनिया की कोई किताब ऐसी नहीं है जिसके हाफिज़ जो मौजूद हों, और ये शर्फ सिर्फ़ और सिर्फ कुरान ही को हासिल है कि आज देखें अगर छः सात साल का बच्चा जो है वो भी इसको आसानी से हिफ्ज़ कर लेता है। ये कुरान की फजीलत है। अब हम देखते हैं इस हदीस का हमारी अमली ज़िंदगी से क्या ताल्लुक़ है। यानी अगर हम इस हदीस पर अमल करेंगे, हदीस पर क्या अमल करेंगे? कुरान सीखेंगे और सीख कर दूसरों को सिखाएंगे, तो हमारी पर्सनल लाइफ पर और क्या क्या जो वो इफ़ेक्ट्स रोनमा होंगे, क्या असरात होंगे। अगर हम इस कुरान को सीख कर दूसरों को सिखाएंगे तो दुनिया और आखिरत दोनों को हम संवारेंगे, दोनों में कामयाबी हासिल करेंगे। कुरान सीखने और सिखाने के अमल से हम दूसरों से मुमताज़ होंगे। एक डिफरेंस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के किसी भी और टीचर के लिए नहीं कहा, किसी और मुअल्लिम के लिए नहीं कहा कि वो शख्स जो सिखा रहा है वो सबसे बेहतरीन है, नहीं। किसको फरमाया? कि जो कुरान का सिखाने वाला है। तो क्या है कि कुरान का सिखाने वाला बाकी तमाम लोगों से क्या है, मुमताज़ हो गया, उसका दर्जा सबसे बुलंद हो गया, इसलिए कि उसके हवाले से तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सनद दे दी है। कुरान मजीद क़यामत तक हदायत और नजात नजात का वाहिद ज़रिया है। अगर हम इस कुरान को समझेंगे, सीखेंगे, इस पर गौर फ़िक्र करेंगे तो क्या होगा, हम अपनी नेकियों में इजाफ़ा करेंगे।
हमें पता होगा कि हमें सीधा रास्ता कहाँ से मिलेगा। इस कुरान पर को पढ़ने, समझने और अमल करने से हमारी दुनिया और आखिरत में नजात का ज़रिया किस पर है? जब हम इसके अहकामात को पढ़ेंगे और उन पर अमल करेंगे। जब हम कुरान पढ़ेंगे तो तलावत कुरान से क्या होगा? हम अपनी नेकियों में इजाफ़ा कर सकते हैं, हमारी नेकियां बढ़ती जाएंगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफ़हूम ये भी है कि मेरी उम्मत की जो सबसे अफज़ल इबादत है वो है तलावत कुरान मजीद, यानी कुरान मजीद की तलावत करना। जब हम इस हदीस पर अमल करेंगे, यानी कुरान सीखेंगे और दूसरों को सिखाएंगे, तो इस तरह हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल कर सकेंगे, अल्लाह ताला के करीब होंगे, अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत करेगा। कुरान सीखने के अमल से अगर हम ये कुरान दूसरों को सिखाएंगे तो ये ये अमल हमारे लिए सदक़ाए जारिया होगा। क्योंकि जब हम, हमारा अकीदा है कि हमने मरना है और आफ्टर डेथ ज़ाहिर इंसान का दुनिया से अमल मुनक़ता हो जाता है, वो अपने लिए कोई भी नेकी कुछ भी नहीं कर सकता, जो कुछ करना था उसने मरने से पहले ही करना था। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान को मरने के बाद भी जो वो उनका सवाब मिलता रहता है। उनमें से एक जो है वो है नेक औलाद, कि नेक औलाद, माँ बाप अगर फ़ौत हो जाते हैं तो नेक औलाद जो है उन्होंने अपनी औलाद की तरबियत ऐसी की कि उनकी औलाद जो है वो उनके मरने के बाद नमाज़ पढ़ती है, कुरान की बाकायदा तलावत करती है, अपनी ज़िंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारती है, उन्होंने उसकी ट्रेनिंग ऐसे की है, तो क्या होगा कि उन वालिदैन के मरने के बाद भी उनको जो औलाद नेक काम करेगी उनको उसका सवाब मिलता रहेगा। इसी तरह इंसान ने अगर कोई कुआं वगैरह खुदवा दिया, कोई ऐसा काम कर दिया जिससे पानी है जैसे, या मस्जिद की तामीर हो गई, लोग नमाज़ पढ़ते हैं या उस कुएं से पानी पीते हैं, तो जब तक वो अमल उसमें जारी रहेगा, कोई पानी पीता रहेगा या मस्जिद में नमाज़ अदा करता रहेगा, तो उसको भी उसका सवाब मिलता रहेगा। तो इसी तरह अगर कोई शख्स कुरान सीखता है, ठीक है, सीखने के बाद उसने दूसरे लोगों को पढ़ाया, चाहे उसका तर्जुमा पढ़ाया, तजवीद के साथ पढ़ाया, उनको पढ़ना सिखाया, ठीक है, तो क्या है कि अगर वो शख्स मर जाता है तो उसके बाद जब तक जिसको उसने सिखाया, जब तक वो कुरान पढ़ता रहेगा, चाहे वो आगे सिखाता रहेगा, पढ़ता रहेगा, तो उसका सवाब उस शख्स को जिसने उसको सिखाया था उसको मिलता रहेगा। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, दूसरों को पढ़ाने, दूसरों को सिखाने और इसकी तालीमात पर सही मानों में अमल करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।